हेलो, राधे राधे, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। घर और किचन के कुछ काम ऐसे मुश्किल भरे होते हैं जिनको करने में बहुत ही समय चला जाता है। तो आप लोगों के लिए कुछ ऐसी टिप्स लेकर के आई हूँ जिससे समय और पैसा दोनों बचे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरी पहली टिप यहाँ पर जो प्लास्टिक के टिफ़िन बॉक्स होते हैं उनको लेकर के है। अक्सर क्या होता है, इसका यूज़ तो हम लोग से अच्छे से कर लेते हैं, साफ़ सफ़ाई भी बहुत ही अच्छे से करते हैं, लेकिन अचानक से इसमें बैड स्मेल या अजीब सी ऐसी स्मेल आती है जो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो इसको हम लोग कैसे रिमूव करें जिससे बिल्कुल फ्रेश और किसी प्रकार भी कोई बैड स्मेल ना आए। तो आप एक काम करें, जब भी आप टिफ़िन बॉक्स को धो के रखते हैं तो आप तुरंत उसको ऐसे ही धो के ना रखें कि तुरंत आपने बॉक्स रखा और बंद करके टिफ़िन को रख दिया। आप एक काम करें, बॉक्स को धुल लें, अच्छे से सुखा लें। सुखाने के बाद आपको बॉक्स पैक करके नहीं रखना है, आप इसको करीबन तीन चार घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ना है। आपको क्या करना है, यहाँ पर लेना है टिश्यू पेपर या न्यूज़पेपर आप ले लीजिए, इस तरह से नीचे बिछा दीजिए। उसके बाद जो टिफिन बॉक्स थे इस तरह से आप रख के अंदर ऊपर से अच्छे से पैक कर दीजिए। बंद करने के बाद आप देखेंगी दो तीन घंटे के बाद जो बैड स्मेल थी वो पूरी तरह से रिमूव हो जाएगी, क्योंकि जो टिश्यू पेपर हम लोगों ने डाला है वो बैड स्मेल को पूरी तरह से ऑब्जर्व कर लेगा और जो आ रही थी बैड स्मेल वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है। आप दो चार दिन में इस तरह से टिफिन बॉक्स में टिश्यू पेपर रखेंगी तो ये समस्या पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। ट्राई जरूर करिएगा। मेरी अगली टिप है किचन के स्लैब को लेकर। अक्सर हम लोग क्या करते हैं, जो किचन है बहुत ही अच्छे से खाना बनाने के बाद साफ करते हैं, सफाई में कोई कमी भी नहीं छोड़ते हैं। उसके बाद फिर भी देखते हैं जो मक्खी या मच्छर है आकर के किचन में बैठ जाती है, जिसके बाद बहुत ही गंदगी फैलाती है। तो आप एक काम करें, यहाँ पे लेना है आपको थोड़ा सा पानी साफ, उसमें थोड़ा सा नमक ऐड करना है और बस आपको लेना है एक कपड़ा। तो यहाँ पर देखिए क्लीनिंग तो हम लोग ने अच्छे से स्लैब की और गैस की कर ली है। अब जो हम लोग ने पोछा लगाने के बाद आपको एक पोछा इस तरह से और लगाना है नमक के पानी का। अक्सर दादी नानी लोग हम लोग को समझा के जाती थी कि अच्छे से नमक का पोछा लगाने से जो नेगेटिविटी होती है वो तो पूरी तरह से जाती ही है और मच्छर मक्खी भी बिल्कुल नहीं आते। तो आपको क्या करना है, अच्छे से आपको पूरा स्लैब अगर गैस पोछना चाहती हैं तो नमक के पानी से अच्छे से इसको पूरा पोछ दीजिए। जो मक्खी मच्छर आपकी एंट्री करती थी किचन में वो बिल्कुल भी नहीं आएगी, क्योंकि हम लोगों ने बहुत ही अच्छे से किचन को साफ किया है। तो यहाँ पे आपको टाइल्स है, स्लैब है, आप गैस को भी बहुत ही अच्छे से नमक के पोछे से पोंछ सकती है। ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है। आप देखेंगी कुछ ही दिनों में जो मक्खी मच्छर है वो बिल्कुल भी आपके किचन में नहीं आएंगी। इस तरह से आइडिया यूज करने के बाद आप आराम से खाना बना सकती हैं, आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो यूजफुल आइडिया ट्राई जरूर करिएगा। अगली टिप मेरी यहाँ पर दूध को लेकर के है। अक्सर मौसम चेंज हो रहा है, गर्मी बहुत ज्यादा पड़ रही है, फ्रिज में हम लोग दूध रखने के बाद भी देखते हैं उसमें खटास आ जाती है, दूध तो पीने में अजीब सा स्मेल मारता है, तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो आप एक काम करें, दूध बिल्कुल भी खराब ना हो तो आपको लेना है सरसों का तेल। सिर्फ आपको एक या दो बूंद सरसों का तेल लेना है। इस तरह से आपको दूध में मिक्स कर देना है।
मिक्स करने का रीज़न ये है कि जब आप अच्छे से इसमें सरसों का तेल मिक्स कर देंगे तो एक लेयर ऐसी बन जाती है जो दूध बहुत ही जल्दी हम लोग का ख़राब हो जाता था। फ्रिज में रखने के बाद भी दूध में खटास या पीने में बहुत ही अजीब सा लगता था तो हम लोग उसको पीते नहीं थे, उठा करके फेंक देते थे। तो आप ये बिल्कुल भी मत करिए। इस तरह से सिर्फ़ आपको एक दो बूंद तेल डाल देना है, दूध में अच्छे से मिक्स कर देना है तो ये दूध बिल्कुल भी खराब नहीं होगा। जो दूध एक दिन में खराब हो जाता है, ये दो से तीन दिन फ्रिज में बहुत ही आराम से चलेगा। तो एक बार दूध खिलाने के बाद इस तरह से जब ऑयल अच्छे से आप मिक्स कर देंगी तो दूध दो दिन तक बिल्कुल भी नहीं खराब होगा, ना पीने में कोई खटास महसूस होगी। तो ये बहुत ही यूजफुल आइडिया इस तरह से आप दूध को काफ़ी दिन तक चला सकती हैं तो ट्राई ज़रूर करिएगा। मेरी अगली टिप यहाँ पे कैस्ट्रॉल को लेकर के है। हम लोग कैस्ट्रॉल रोटी रखने के लिए और किसी तरह से भी यूज़ करते हैं। यूज़ करने के बाद अच्छे से इसकी क्लीनिंग भी करते हैं, लेकिन इसमें से एक अजीब सी बैड स्मेल आती है, जिसको हम लोग सोचते हैं इसको कैसे रिमूव करें। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे लेना है न्यूज़पेपर। तो यहाँ पे आपको न्यूज़ पर छोटा सा टुकड़ा लेना है न्यूज़पेपर का। उसके बाद आपको अच्छे से इसको मोड़ लेना है और इसको अच्छे से गीला कर लेना है। जो कैस्ट्रॉल से बैड स्मेल आती है, हम लोग सोचते हैं इसको कैसे रिमूव करें तो बस आप इस ट्रिक का यूज़ करिए। अच्छे से जो पेपर है आप इसको भिगो लीजिए, इस तरह से कैस्ट्रॉल में डाल लीजिए। आप चाहे तो इस न्यूज़पेपर को छोटे छोटे टुकड़ों करके भी डाल सकते हैं। यहाँ पे आप करीबन इसको ओवरनाइट या एक दो घंटे के लिए आप इस तरह से छोड़ दीजिए बंद करके। आप देखेंगे जी कैस्ट्रॉल से बैड स्मेल आ रही थी, वो पूरी तरह से रिमूव हो जाएगी। अगर थोड़ा बहुत इसमें पानी हो तो आप इसी कागज़ से अच्छे से कैस्ट्रॉल को पोंछ दीजिएगा। जो इसमें से बैड बैड स्मेल आने की जो प्रॉब्लम थी वो पूरी तरह से रिमूव हो जाएगी और बिल्कुल भी हम लोगों को इसमें से गंदी स्मेल नहीं आएगी। तो ट्राई ज़रूर करिएगा। मेरी अगली टिप यहाँ पर मिठाई के बॉक्स को लेकर के है। अक्सर जब मिठाई हम लोग लेकर के आते हैं, उस समय तो हम लोग नहीं खाते, सोचते इसको दूसरे दिन खाएँगे तो फ्रिज में उठा करके रख देते हैं। जब हम लोग उसको दूसरे दिन खाते हैं तो मिठाई देखते हैं अजीब सी ड्राई हो गई, ये सूखापन हो गया है, जो खाने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो इसके लिए आपको एक काम करना है, मिठाई बिल्कुल भी ड्राई ना हो, आपको लेना है कोई भी प्लास्टिक का बॉक्स या कोई भी स्टील का बॉक्स आप ले लीजिए। तो आपको डायरेक्टली इस तरह से मिठाई नहीं रखनी है, आपको लेना है एक प्लास्टिक की कोई भी पॉलीथीन। इस तरह से आप उसको बिछा दीजिए। उसके बाद डालने के बाद आपको लेने जितनी भी मिठाई है आप अच्छे से इसमें रख दीजिए। आप देखेंगे जो मिठाई हम लोग जो इस तरह से बॉक्स उठा के फ्रिज में रख देते थे वो ड्राई हो जाती थी और खाने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी। लेकिन आप इस तरह से किसी बॉक्स में रख देंगे तो मिठाई जो है बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगी और ना ही खाने में बिल्कुल भी हम लोग को टेस्ट का चेंज होगा। तो आप इस तरह से मिठाई को सेफली फ्रिज में उठा के रखिए, बिल्कुल भी खराब नहीं होगी और खाने में वैसे ही लगेगी जैसे हम लोग अभी लेकर के आए। तो ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है। इस इस तरह से मिठाई आप जब फ्रिज में रखेंगी तो ये काफी दिन तक चलेगी और बिल्कुल भी खराब नहीं होगी। तो एक बार ट्राई करके जरूर देखिएगा। यहीं पे मैं अपनी वीडियो का एंड भी करती हूँ। मेरी कोई भी टिप आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ उसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कौन सी टिप आपको अच्छी लगी। आप मेरा वीडियो पहली बार देख रही हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Okay, bye.